दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं rush app पर fantasy league खेलकर पैसे कैसे कमाएं। काफी लोगों को यहां पर टीम बनाने और एडिट करने में परेशानी होती है, तो यह भी हम इस वीडियो पर जानेंगे। तो यहां पर आप मात्र पांच रुपए से टीम बनाकर खेल सकते हैं, जो कि इसमें फर्स्ट प्राइज एक लाख रुपए है और टोटल प्राइस पांच लाख पचास हजार है, यानी कि रैंक वाइज यहां पर और भी पैसे मिल सकते हैं। इसके अलावा नौ रुपए से भी खेल सकते हैं, जिसमें फर्स्ट प्राइज सात हजार रुपए है। इसके अलावा तीन रुपए से भी खेल सकते हैं, इसमें फर्स्ट प्राइज पंद्रह रुपए है। यहाँ पर आप मिनिमम एक रुपया से भी खेल सकते हैं, जिसमें फर्स्ट प्राइज पचास रुपए है। इसके अलावा और भी बड़े प्राइस वाले लीग मिलते हैं, जिसमें आप ज्यादा पैसे लगाकर भी खेल सकते हैं, जिसके लिए आपको नीचे फैंटेसी वाला ऑप्शन होगा, उस पर जाना होगा। तो अमाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ कुछ जानकारी बताया जाता है कि कैसे आप टीम बना सकते हैं।
मनपसंद प्लेयर्स चुनो और अपनी टीम बनाओ और स्कोर को मल्टीप्लाई।
तो फिलहाल यहाँ स्किप पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर पाँच मिनट का समय मिलता है, जिसके भीतर आपको टीम बनाना है। टाइम खत्म होने के बाद आपको फिर से सिलेक्शन करना होगा। तो यहाँ पर पांच प्लेयर ही सिलेक्ट कर सकते हैं और उसमें पैंतालीस क्रेडिट मिलता है। क्रेडिट जो है वह प्लेयर के अनुसार नीचे में देख पाएंगे, किसी का कम किसी का ज्यादा रहता है। तो यहाँ पर बैट्समैन, ऑलराउंडर और बॉलर तीनों में से प्लेयर सेलेक्ट करना है, जो कि यहाँ पर प्लेयर का नाम और उसके नीचे उनकी टीम का नाम लिखा होगा। आपको कम से कम एक बैट्समैन और एक बॉलर सेलेक्ट करना अनिवार्य है, बाकी आप अपने हिसाब से सिलेक्शन कर सकते हैं। तो सिलेक्शन करने के लिए प्लेयर के बगल में प्लस आइकन दिया होगा, उस पर क्लिक करना है, जो कि दो बैट्समैन मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब ऊपर ऑलराउंडर ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ प्लेयर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद बॉलर ऑप्शन पर जाकर यहाँ बॉलर को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर काफी लोगों को प्रॉब्लम आती है कि उनका पांचवा प्लेयर सेलेक्ट नहीं होता, तो इसका कारण यह है कि आपके पास उतना क्रेडिट नहीं होता, जो कि यहाँ देख पाएंगे मेरे पास अब क्रेडिट ही बाकी है, जबकि एक प्लेयर सेलेक्ट करने के लिए कम से कम आठ क्रेडिट की जरूरत पड़ती है। तो इसके लिए आपको करना यह है कि एक दो प्लेयर जो आपने ग्यारह और दस क्रेडिट वाला सेलेक्ट किया होगा, उसके जगह आप कम क्रेडिट वाला प्लेयर को सेलेक्ट करें। अगर आपने टीम का सिलेक्शन पूरा नहीं किया है और टाइम खत्म हो जाता है तो आपको यहाँ कट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद होम पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ जिस अमाउंट से आपने गेम ज्वाइन किया होगा उस पर क्लिक करना है। ध्यान रहे अमाउंट लिखा होगा उस पर क्लिक ना करें, उसके बगल में क्लिक करें। यहाँ पर नीचे व्यू ऑल पर क्लिक करना है। इसके बाद कंप्लीट टीम पर क्लिक करें। अब आप अपने टीम को कंप्लीट कर सकते हैं और बदलाव भी कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ कैप्टन और वाइस कैप्टन को सेलेक्ट करना है। कैप्टन बनाने के लिए प्लेयर के बगल में सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और वाइस कैप्टन के लिए प्लेयर के बगल में वी सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कैप्टन और वाइस कैप्टन में आप उस प्लेयर को सेलेक्ट करें जो अच्छा खेल सकता है, क्योंकि इसमें दो गुना और डेढ़ गुना पॉइंट मिलता है, जो कि नॉर्मल प्लेयर से ज्यादा होता है। इससे आपका रैंक भी अच्छा आ सकता है।
इसके बाद सेव टीम पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका टीम कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ होम पर क्लिक कर देंगे। मैच स्टार्ट होने के बाद टीम की परफॉर्मेंस और अपना रैंक चेक करने के लिए फैंटेसी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ जिस मैच के लिए टीम बनाए हैं उस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद my team पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर अपना रैंक, करंट प्राइस और पॉइंट देख सकते हैं। पॉइंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके देख पाएंगे आपकी टीम ने किस तरह का परफॉर्मेंस किया है और कितने पॉइंट कमाए हैं। प्लेयर जितना अच्छा खेलेगा उतना ही ज्यादा आपका पॉइंट बनेगा और आपका रैंक कम आएगा, इससे आपको ज्यादा पैसे बन सकते हैं। यहाँ पर जो पांच रुपए वाला टूर्नामेंट है उसका प्राइस लिस्ट देख सकते हैं, जिसमें फर्स्ट प्राइस एक लाख रुपए है, सेकंड प्राइस एक हजार, थर्ड प्राइस पांच सौ रुपए है। वही बाकी का आप नीचे में रैंक अनुसार देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से यहाँ पर फैंटेसी लीग खेलकर पैसे कमा सकते हैं। अगर आपने अभी तक यह गेम ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे ऐप का लिंक मिल जाएगा। अभी जाएं और लिंक पर क्लिक करके इंस्टॉल करें और पैसे कमाएं। और ऐसे ही अर्निंग ऐप के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।